हेलो दोस्तों, मैं दीपक स्वागत करता हूं आपका अपने youtube channel scientifficc facts पर। और आज की हमारी वीडियो में कुछ खास होगा। यदि आप सोच रहे हैं डी फार्मा या बी फार्मा के बाद मेडिकल स्टोर खोलने की, तो आपको इस वीडियो में वो सभी जानकारी मिलेंगे कि medical store kaise kholeं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मेडिकल स्टोर खोलने के लिए licence कैसे मिलेगा और कैसे खोलें और उसके बाद क्या प्रॉफिट रहेगा। तो ये सभी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेंगी। तो आइए start करते हैं। किसी भी मेडिकल स्टोर को start करने के लिए उसे ती, उसके तीन पार्ट होते हैं। पहला होता है प्रिपरेशन, दूसरा एप्लीकेशन, तीसरा परचेसिंग। तो सबसे पहले हम बात करेंगे प्रिपरेशन के बारे में। तो प्रिपरेशन के यदि हम बात करें तो इसके अंदर आते हैं जैसे लोकेशन। तो यदि आप किसी भी शॉप के ओपन करने की सोच रहे हैं तो सबसे पहले डिमांड होती है लोकेशन की। यदि आपकी शॉप एक अच्छी लोकेशन पर है तो आपकी दुकान ज़रूर चलेगी, ठीक है। वो डिसाइड करना आपके ऊपर है कि आपकी दुकान कहाँ पर है। चाहे आपकी शॉप की दुकान जो लोकेशन है वो रेसिडेंशियल एरिया में हो या ना हो, इससे फ़र्क नहीं पड़ता, पर आपके लो शॉप की लोकेशन ऐसी जगह पर होनी चाहिए जहाँ पर लोग आते जाते रहते हो, वहाँ पे जहाँ पे भीड़ भड़क्का ज़्यादा हो, तो वहाँ पर आपकी शॉप ज़्यादा चलने के आसार रहते हैं और आपकी शॉप तक लोग आसानी से पहुँच पाएँ। तो वहाँ पर लोग यदि आ, अच्छा आसानी से पहुँच पाएंगे तो आपकी शॉप आसानी से चल पाएगी। फिर एक होता है उसका साइज। जो आपकी किसी भी शॉप की जो आपने लोकेशन देख ली तो उसके बाद आपको डिपेंड करता है कि जो आपका साइज है शॉप का, तो वो 160 स्क्वायर फीट से कम नहीं होना चाहिए किसी भी मेडिकल स्टोर का, ठीक है, जो एक जनरल है। फिर हम बात करेंगे उसके एसेसरीज के बारे में। तो जो भी मेडिकल स्टोर होता है उसके एसेसरीज क्या होते हैं कि जैसे हमने कॉलम बना दिए जिसमें हमें मेडिसिन रखनी होती हैं और एक रेफ्रिजरेटर्स होते हैं और प्लास्टिक बॉक्स होते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे फर्नीचर के बारे में। तो फर्नीचर देखो, फर्नीचर को यदि आपके पास पैसा है तो आप उसमें ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्ट कर सकते हैं। फर्नीचर में आप या तो उसका फिर आयरन का बनवा सकते हैं या फिर उसका वुड का बनवा सकते हैं। यदि आपके पास अच्छा पैसा है तो आप वुड का बनवा सकते हैं, जो कम से कम वुड का बनवाने के लिए आपको कम से कम दो लाख रुपए चाहिए ही, और आयरन सस्ता बन जाता है। और आपको एक रेफ्रिजरेटर की रिक्वायरमेंट होगी जिसमें आप अपने इंजेक्शन वगैरह स्टोर आसानी से कर सकें और अदर मेडिसिन भी। और आपको एक कुछ प्लास्टिक बॉक्स की भी रिक्वायरमेंट होगी जो आपको मिलते रहेंगे। फिर आपको एक कंप्यूटर की रिक्वायरमेंट होगी। कंप्यूटर का ऐसा है कि यदि आप स्टार्टिंग में मेडिकल स्टोर खोल रहे हैं तो आप जब भी मेडिकल कंप्यूटर ले सकते हैं, बट यदि आपको उस टाइम पे कुछ टाइम के लिए रिक्वायरमेंट नहीं है तो आप कुछ टाइम बाद भी होल्ड करके ले सकते हैं। फिर होता है जनरल स्टेशनरी। जनरल स्टेशनरी में कि जैसे आपको पेन, पेंसिल और आपको कुछ पैड, कॉपीज वगैरह भी रखनी होंगी। फिर हम बात करेंगे सर्वे के बारे में कि सर्वे कैसे, जहाँ पर भी आप अपनी शॉप ओपन कर रहे हैं, मतलब जो भी आपकी शॉप की लोकेशन है वहाँ पे आपको जाकर ये पता करना होगा कि वहाँ पर किस टाइप के डॉक्टर्स हैं और वहाँ पर कितनी पब्लिक है और वहाँ पर कौन सी मेडिसिन की डिमांड ज़्यादा है। तो आपको इस सर्वे के लिए आपको क्या करना होगा, आपको किसी भी मेडिकल स्टोर के एक बंदे के पास जाना होगा और उससे आपको सेटिंग करनी होगी और उससे पूछना कि भाई यहाँ पे कौन से प्रिस्क्रिप्शन के ज़्यादा, कौन से प्रिस्क्रिप्शन ज़्यादा आते हैं और कौन से कम आते हैं और यहाँ पे कौन कौन से डॉक्टर ज़्यादा हैं, किस टाइप के हैं, तो वह आपको सब बता देगा। तो आपको यहाँ पर सर्वे भी हो जाएगा कि आपको पता लग जाएगा कि सर्वे में आप कहाँ, आपकी जो शॉप है वो कहाँ तक चल सकती है। फिर होते हैं पर्सनल्स। इसमें आपको होलसेल और प्रिस्क्रिप्शन रीडर के दो बंदे रखने होंगे। एक होलसेल वाला बंदा होगा जो आपकी ड्रग की डिमांड को पूरा करेगा। जब आपकी कोई भी ड्रग होगी उसको जो डिमांड होगी वो पर डे की बेस पे होगी, तो एक बंदा आपको ऐसा चाहिए होगा जो आपके ड्रग मार्केट से जाकर डेली आपकी उस मेडिसिन को ला सके। और एक होता है प्रिस्क्रिप्शन रीडर। आप सभी जानते हैं कि जो डॉक्टर होते हैं उनकी राइटिंग तो माशाअल्लाह होती है, तो आप बस ये रख सोचना कि यदि आप प्रिस्क्रिप्शन पढ़ सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पढ़ सकते तो आपको एक प्रिस्क्रिप्शन रीडर भी रखना पड़ेगा जो आप प्रिस्क्रिप्शन पढ़कर वो मेडिसिन भी दे सके। और फिर हम बात करेंगे, हमारा जो सेकंड पॉइंट था वो था एप्लीकेशन। तो एप्लीकेशन मतलब ऐसे कि समझो कि जब आप मेडिकल स्टोर को ओपन करना चाहते हैं तो आपको उसके लिए एक आवेदन करना होगा, मतलब एक एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना होगा। तो एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के लिए आप अपने किसी भी नज़दीकी कंप्यूटर वाले भैया के पास जा सकते हैं या मतलब ठीक है, और उसके पास जाकर आप उससे पहले आपको एक फाइल रेडी करनी होगी। उस फाइल में क्या क्या होगा, कौन कौन से डॉक्यूमेंट होंगे वो आपको मैं आगे बताऊंगा। तो ये दो जो भी आपके डॉक्यूमेंट होंगे वो दो पार्ट में डिवाइड होंगे। सबसे पहले होंगे फार्मासिस्ट और दूसरे होंगे प्रोपराइटर। तो फार्मासिस्ट मतलब आप समझते हैं कि जिसके नाम पर licence होगा, जिसके नाम पे वो जो मेडिकल स्टोर होगा उसका licence होगा जो हमें पीसीआई हमें अप्रूवल कराती है। और एक होता है प्रोपराइटर जिसके जिसके नाम पे शॉप है। अब देखो प्रोपराइटर ऐसा है कि या तो प्रोपराइटर आप खुद भी हो सकते हैं, नहीं तो आपके फादर हो सकते हैं, या फिर आपने वो रेंट पे लिया हो, ये भी हो सकता है। तो ये डिपेंड करता है कि वो आप जो फार्मासिस्ट है वो भी प्रोपराइटर है या वो डिफरेंट है, वो आप देख लेना। तो इसके लिए मैं आपको अलग अलग बताऊंगा, यदि ये दोनों सेम भी हो सकते हैं और अलग भी हो सकते हैं, जैसे मैंने आपको भी बताया। तो ये देखो यदि ये दोनों एक हैं तो इसके लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट होगी, जो भी आप फाइल प्रिपेयर कर रहे हैं तो कैसे क्या क्या उसके लिए डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट होगी वो अब मैं आपको सभी बताऊंगा। तो आपको सभी के ऑनलाइन कॉपी लगानी होगी, जैसे हम पीडीएफ बना के लगाते हैं। तो इसके लिए आपको देखो क्या करना होगा, एक फार्मासिस्ट registration होगा जो ओरिजिनल चाहिए और जो हमें पीसीआई अप्रूवल कराता है, और एक हमें ओनरशिप का प्रूफ चाहिए, और हमें पी वन और पी टू मतलब जो खसरा होता है उसका हमें फॉर्म चाहिए होगा जिसे हमें फिल करना होगा। और खसरा में यदि आपके पापा का नाम है तो उसमें आप एक एफिडेविट लगाएंगे कि ये मैं प्रमाणित करता हूँ कि ये मेरा बेटा या जो भी आप उनके लगते हैं वो मैं इतनी जगह इस बंदे को दे रहा हूँ रेंट पे या जैसे भी आप तो उस। और यदि आपका जो शॉप है वो रेंटेड है तो आप ओनर का एफिडेविट और रेंट एग्रीमेंट लगा सकते हैं। फिर आते हैं फार्मासिस्ट के कुछ एकेडमिक डॉक्यूमेंट्स, जैसे टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट, डी फार्मा या फिर बी फार्मा की मार्कशीट मतलब डिग्री, और फिर आधार कार्ड और पैन कार्ड। आधार कार्ड और पैन कार्ड आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। यदि आपके पास आधार कार्ड और पैन कार्ड में से कोई सा भी नहीं होगा तो इनके बिना आपका फॉर्म आगे नहीं चल सकेगा। उसके बाद आपके पास कुछ पासपोर्ट साइज फ़ोटो होने चाहिए और आपके पास रेफ्रिजरेटर का बिल होना चाहिए। यदि आपके पास पुरानी रेफ्रिजरेटर का बिल है तो आप उससे भी काम चला सकते हैं, और यदि आपके पास यदि आपने नई रेफ्रिजरेटर खरीदी है तो आप उसका भी बिल लगा सकते हैं। वो सिर्फ फाइल के साथ अटैच करना होता है। आपका एक एफिडेविट लगेगा जिसमें आपको प्रमाणित करना होता है कि, कि मैं फार्मासिस्ट हूँ और मैं फार्मासिस्ट registration के साथ आपको पुष्टि करनी पड़ेगी कि मैं ये मेरा licence किसी और मेडिकल स्टोर के साथ अटैच नहीं है। ये एक आपका शपथ पत्र होगा। अब आपको इसमें फिर एक शॉप का साइज का डॉक्यूमेंट भी लगाना होगा कि जो आपकी शॉप है उसका जो साइज़ है, उसका कितना साइज़ है, कितना एरिया आपने वहाँ पे लिया हुआ है, उसका एक डॉक्यूमेंट लगेगा। और यदि ये अलग है, मतलब फार्मासिस्ट अलग है और प्रोपराइटर अलग है, तो उसके लिए क्या प्रोसेस है, तो बस इसमें एक डिफरेंट होगा। फार्मासिस्ट के जितने भी डॉक्यूमेंट मैंने आपको बताए वो सब सेम होंगे, खसरा वगैरह और टेंथ ट्वेल्थ की डिग्री वगैरह वो सब सेम होंगे। बस आपको यहाँ पे प्रोपराइटर की ओनरशिप प्रूफ लगाना होगा और एक रेंट एग्रीमेंट लगाना होगा। ये आपको सभी मर्ज करके एक फाइल बनानी होगी। आपको अपने किसी भी नज़दीकी कंप्यूटर सेंटर में जाना होगा और अप्रोक्सीमेटली इस सारे प्रोसेस में आपको चार से पाँच हज़ार का खर्चा आ सकता है। और आपने खुद से किया तो शायद तीन हज़ार तक का खर्चा आप आ सकता है। तो शायद मेरे हिसाब से तो आप ये रिस्क मत लेना कि आप खुद से ही फिल करें, तो आप अपने किसी भी कंप्यूटर वाले भैया के पास जाके फिल करा सकते हैं। जब आपकी एप्लीकेशन फॉर्म पूरी हो जाएगी तो आपको एक एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट मिलेगी, जिसमें आपको एप्लीकेशन आईडी होगी जो आपके लिए बहुत ज़्यादा मोस्ट होगी। इसका प्रिंट आउट मिलेगा और इसके बाद आपको एक डिजिटल सिग्नेचर भी मिलेगा जिसको आपको सॉफ्ट कॉपी रखनी है। ये अलग या आपको अगले पाँच साल तक के लिए काम आएगा। जब आप जब आपकी एप्लीकेशन रेडी हो जाएगी तो आपको उस एप्लीकेशन का प्रिंट आउट लेकर और ड्रग इंस्पेक्टर ऑफिस जाना होगा। जो आपको जो ड्रग इंस्पेक्टर ऑफिस होता है वो डिस्ट्रिक्ट में होता है, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट हो वहाँ पे आपको लेके जाना होगा और उसके बाद ले जाकर उसको वहाँ पे सबमिट करना होगा। जो ड्रग इंस्पेक्टर ऑफिस होगा वो जहाँ पे या तो खुद ड्रग इंस्पेक्टर उसको छानबीन करेगा, मतलब जो जहाँ पे आपने उस वेबसाइट पर registration किया है, जो licence वाली registration की वेबसाइट होती है वो उसको ओपन करेगा और आपका जो भी licence नंबर होगा उसको वहाँ पर डालेगा, मतलब जो भी आपकी आईडी नंबर थी वो आपको उसको डालेगा और आपकी सारे डॉक्यूमेंट देख लेगा। यदि आपके डॉक्यूमेंट में कुछ प्रॉब्लम है तो वो आपको एक नोटिस भेजेगा और ये फिर आपको उसमें बोलेगा कि आपका ये डॉक्यूमेंट गलत है, आप दोबारा से लगा के हमें दोबारा से सेंड कीजिए। और यदि आपके किसी भी प्रॉब्लम नहीं है, आपके किसी भी डॉक्यूमेंट में प्रॉब्लम नहीं है, आपकी सारी फाइल अच्छी है, तो आपको विद इन टेन डेज आपको सारा licence जो भी आपका licence होगा वो मिल जाएगा। अब अब आपको ड्रग सेल licence मिल जाएगा, मतलब आप ड्रग सेल कर सकते हैं, मतलब आपका medical store का licence मिल गया। और अब जो भी आपका ड्रग सेल licence होगा आप उसकी हार्ड कॉपी, ठीक है, उसकी सॉफ्ट हार्ड कॉपी निकाल कर आप उसे अपने मेडिकल स्टोर पे भी लगाना होगा। जब आपके पास ड्रग सेल का licence है तो आप क्या करेंगे, आप स्टॉक के लिए किसी भी होलसेल मार्केट में जाएंगे। होलसेल मार्केट में जाने के बाद जो होलसेल होलसेलर होगा वो आपसे एज ए फ्रेंड से बात करेगा और आपको जो ड्रग होंगे उनके मार्जिन बताएगा। जो आपको लगता है कि इस पर मुझे ज़्यादा मार्जिन मिल रहा है तो आप उस ड्रग को लेंगे और कुछ टाइम बाद आप दोनों की अच्छी एक फ्रेंडशिप हो जाएगी और आपका मेडिकल स्टोर चल चलेगा। तो गाइस ये थी हमारी आज की medical store kaise kholeं B.pharma या डी फार्मा के बाद। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना। और हाँ, आज हमने इस वीडियो में बात की ड्रग इंस्पेक्टर के बारे में। यदि आप चाहते हैं कि ड्रग इंस्पेक्टर के बारे में एक वीडियो बनाऊं तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना। यदि आपको हमारी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ thank you.